आज मेरे घर आए मसीहा खुशियों।
और आपका स्वागत है। No friends, merry Christmas to you all. और ये क्रिसमस 2023 का आ, हम लोग के जीवन में सुख शांति लाए। और आज हम लोग एक विशेष विषय के ऊपर बात करेंगे, ये क्रिसमस। आज हम लोग क्रिसमस संदेश सुनेंगे। जो देखिए, ये क्रिसमस जो हम लोग मनाते हैं 25 दिसंबर को, ये सिर्फ केक खाने का समय नहीं है या एक बालक का जन्म का उत्सव नहीं है। ये अभी हम लोग ये उससे बहुत कुछ परमेश्वर का एक संदेश है जो कि इस क्रिसमस में छुपा है। और आज हम लोग उसी परमेश्वर के उसी संदेश को देखेंगे। देखिए, जैस जिस प्रकार एक बालक का जन्म होता है और उसका जन्मदिन साल में एक बार मनाया जाता है, उसी प्रकार कुछ लोग क्रिसमस को भी समझते हैं। देखिए, ये कोई साधारण बालक का जन्म नहीं है, उद्धारकर्ता यीशु का जन्म हुआ है। ठीक है, यीशु उद्धारकर्ता यीशु। देखिए, एक बालक का अगर जन्म होता है तो उसके माता पिता या उसके परिवार वाले मनाते हैं और उसके परिवार तक ही सीमित रहता है। लेकिन ऐसा क्या बात है कि ये उद्धारकर्ता यीशु को पूरा दुनिया आज 25 दिसंबर को आ, हम लोग सब कोई मिलकर मना रहे हैं। इसके पीछे परमेश्वर का एक अद्भुत संदेश है। आज हम लोग परमेश्वर के अनुग्रह से उस वचनों के द्वारा जानेंगे। देखिए, लूका लूका दो का ग्यारह में क्या लिखा, आज दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और यही मसीह प्रभु है। हालेलुया। यानी कि देखिए, वो उद्धारकर्ता बालक जन्म लिया था। देखिए, बालक परमेश्वर को इस धरती पर आना, ये बालक जो है परमेश्वर, अदृश्य परमेश्वर का साक्षात्कार प्रकटीकरण यीशु है। उस शरीर का नाम यीशु पड़ा। देखिए, वो उद्धार करता पूरे दुनिया को उद्धार देने के लिए उनका जन्म हुआ। क्योंकि देखिए, पाप का दंड होता है मृत्यु, किसी न किसी को वो दंड अपने ऊपर लेना था। और हमारे परमेश्वर जो अदृश्य थे, उन्होंने एक योजना बनाया और योजना के तहत वह कुंवारी से जन्म लिए और पूरा दुनिया आज के दिन उस बालक परमेश्वर जो साक्षात्कार प्रकटीकरण हुआ उसका जन्म मनाते हैं। वो उद्धार करता। देखिए मत्ती एक आएगा, इसमें लिखा है, वह पुत्र जनेगी तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का पापों से उद्धार करेगा। देखिए उद्धार का मतलब ये था पापों से छुटकारा। आज के दिन जो है पूरी मानव जाति, देश विदेश सब देश हैं, चाहे लंदन हो, अफ्रीका हो, या फिर इंडिया हो, अफगानिस्तान हो, पाकिस्तान हो, पूरे दुनिया के लिए जो है ना पापों से छुटकारा देने वाला इस धरती पर आए थे। इसीलिए जो है पूरी दुनिया मनाती है, क्योंकि पूरा दुनिया को वो पाप का छुटकारा मिला। दे देखिए लोगों के मन में धारणा है कि हमको एक अच्छा नौकरी मिल जाएगा तो मेरा उद्धार हो जाएगा। जिनको बच्चा नहीं है बोलते हैं कि मेरा हमको एक अच्छा नौकरी मिल जाएगा तो हमको उद्धार हो जाएगा। देखिए उद्धार का मतलब ये दुनियादारी नहीं है। उद्धार जो है पापों से मुक्ति, जैसे पापों से जो आदमी शुद्ध हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा, वो परमेश्वर के सामने जाने के लायक हो जाएगा और वो स्वर्ग राज का उत्तराधिकारी हो जाएगा। तो आज वो पापों से मुक्ति मिला था, यानी वो संपूर्ण उद्धार का रास्ता आज खुल, आज से वो परमेश्वर का योजना पूर्ण होने की स्थिति में आ गया था। इसीलिए आज हम लोग पूरे दुनिया उस उद्धारकर्ता का जन्म मनाते हैं, उद्धारकर्ता यीशु। देखिए उद्धार जो है कोई साधारण बात नहीं है कि मुंह से बोल दिया मेरा उद्धार हो जाएगा तो उद्धार हो जाएगा, या फिर कुछ क्रियाकलाप कर लिए तो मेरा उद्धार हो जाएगा। उद्धार के लिए परमे परमेश्वर के पास बहुत बड़ा बहुत बड़ा एक मापदंड है, यानी कि ऐसे ही हमको उद्धार नहीं मिलेगा। देखिए उद्धार के लिए जो है ना पूरी तरह से शुद्ध और पवित्र होना चाहिए, जो कि यीशु ने पूरे दुनिया का पाप को लेकर के अपना अपने शरीर पर लेकर के वो मर गए। क्योंकि क्रूस पर जब वो मरे थे तो तीन घंटे के लिए बारह से तीन पूरा अंधकार, बारह बजे दोपहर से तीन बजे दोपहर तक पूरा अंधकार छा गया था। उस तीन घंटे में परमेश्वर ने भूत, वर्तमान, भविष्य तीनों काल का पाप अपने शरीर पर ले लिया, ठीक है। और वो जो है पूरी मानव जाति के लिए स्वेच्छा से बलिदान हुए। जब उनको क्रूस पर चढ़ाया रहा था वो किसी को गाली नहीं दिए, उल्टे वो बोल रहे थे हे पिता इनको क्षमा कर, यानी वो स्वेच्छा से बलिदान। देखिए ये लहू का जो शुद्धिकरण है, ये नहीं कि ये नया नियम में बनाया गया, ये पुराना नियम में ये एक नियम था कि याजक लोग साल में एक दिन जो है पूरी पूरी अपने लोगों के लिए एक मेमना का लहू का कटोरा में लेकर के परमेश्वर के सम्मुख परम पवित्र स्थान जाते थे और परमेश्वर की वेदी पर छिड़कते थे, उससे उनका पाप ढप जाता था। ठीक है, उनका पाप क्षमा नहीं होता था। लेकिन जब हमारे यीशु का यीशु आए तो जो है वो सब पाप जो ढप गया था पूरी तरह से धुल गया। देखिए इब्रानियों 9:22 में क्या लिखा है, और व्यवस्था के अनुसार प्रायः सब वस्तुएं लहू के द्वारा शुद्ध की जाती है और बिना लहू बहाए क्षमा नहीं होती। हालेलुया। देखिए, बिना लहू बहाए कोई क्षमा नहीं होती, क्योंकि पाप का दंड होता है मृत्यु, और मृत्यु का कोई किसी न किसी को मरना था। अगर हमारे प्रभु नहीं मरते तो पूरा मानव जाति नर्क में जाता, क्योंकि पाप किया तो पाप का तो दंड मृत्यु है, तो सब कोई हम लोग मरते। इसलिए परमेश्वर ने वो अद्भुत योजना बना ताकि पूरी मानव जाति के लिए वो एक परमेश्वर जो है अपना बलिदान स्वयं दिया, खुद ही दाता खुद ही दान। ठीक है, देखिए उद्धार कौन दे सकता है? उद्धार जो है, उद्धार देने वाला जो है इस सृष्टि का रचयिता होना चाहिए, सृष्टि पर उसका अधिकार होना चाहिए। हमको मनुष्य को, जानवर को, हवा पानी आकाश पृथ्वी को बनाने वाला होना, वो हम उत्पत्ति में ये ये हम परमेश्वर का सृष्टि देख सकते हैं। ठीक है, देखिए, और यीशु हमारे लिए मरे, लेकिन वो परमेश्वर थे, वो शरीर का था, इसलिए शरीर का जो गति था वो मरे, लेकिन वो परमेश्वर थे, इसलिए तीसरे दिन जीवित हो। हालेलुया। उनके जी उठने के कारण वो सच्चे परमेश्वर है। ठीक है, क्योंकि वो हम लोग किसी मनुष्य का पूजा नहीं, आराधना नहीं करते, वो जी उठे परमेश्वर का आराधना करते हैं, जीवित परमेश्वर। इसीलिए हम लोग बोलते हैं हम लोग जीवित परमेश्वर का आराधना करते। और जब वो जी जी उठे तो हम भी, हमको भी एक आशा हो गया कि हम भी अगर उनको सच्चे दिल से विश्वास करेंगे, अपना उद्धारकर्ता अपने दिल में मानेंगे, अपने पापों से क्षमा मांगेंगे, तो हम पाप में मर के उनके सच्चाई शुद्धता में जी जाएंगे और हम भी पवित्र बनकर वहाँ परमेश्वर के समक्ष स्वर्ग में जा सकते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा है, पहला कुरिन्थियों 15:14 में, और यदि मसीह भी नहीं जी उठा तो हमारा प्रचार करना भी व्यर्थ है और तुम्हारा विश्वास भी व्यर्थ है। आमीन। देखिए, हम लोग उस यीशु को नहीं मानते जो नाम के हैं या फिर वो मरे ही नहीं। जब वो मरे नहीं तो फिर हमारा उद्धार कैसे करेंगे? ठीक है, वो यीशु को मरना बहुत जरूरी था।
ठीक है, और मरना जरूरी था और मानव जाति के पाप को क्षमा के लिए, लेकिन उनका जी उठना भी उससे ज़्यादा जरूरी था, ताकि हम जो है परमेश्वर की शुद्धता पवित्रता में जिलाया जाए। और अगर हम, अगर आज पूरा दुनिया यीशु का जन्मदिन मना रहा है तो पूरा दुनिया इसका गवाही भी दे रहा है कि हमारा सच्चा परमेश्वर जो इस धरती पर आए वो हमारे लिए मर के जी उठे और हम भी उनके शुद्धता पवित्रता में जीना चाहते हैं और हम अपना उद्धारकर्ता मानते हैं। ये सिर्फ केक खाने का समय नहीं है। आप इस क्रिसमस के सुसमाचार को समझिए। देखिए, कुछ लोग कहेगा कि हमको उद्धार का क्या जरूरत, इस बात को समझिए। उद्धार का हमको इसलिए जरूरत है, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, किसी जुर्म में वो जेल में कैद हो गया, ठीक है, तो जब तक जेल में रहेगा, जब तक उसका कोई बेल नहीं कराएगा तब तक वो यातना सहेगा और वो वो बंधुआई में रहेगा। उसी प्रकार आदम ने जो फल खाया उससे पाप हो गया और पाप का दंड है, पाप का दंड है, इसलिए हम लोग पूरी मानव जाति शैतान के उस जेल में बंद हो गए, ठीक है। लेकिन हमारा वो सच्चा परमेश्वर जो है हमारे लिए अपना बलिदान दिए, अपना पवित्र लहू को बहाए और वो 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 जो है उद्धार का कीमत उन्होंने चुकाया और वो उद्धार का कीमत चुकाने से हम मानव जाति आज़ाद हो गए। अब जो कोई भी सच्चे दिल से विश्वास करेगा उसका उद्धार निश्चित है। यही है क्रिसमस का सुसमाचार। हालेलुया। ठीक है, क्रिसमस का भाई बहन सुसमाचार समझिए। क्रिसमस को हम लोग शुद्धता, पवित्रता और परमेश्वर के भय में ये हम लोग एक त्योहार मनाएं कि हमारा उद्धारकर्ता आज जन्मे और और हमारा उद्धार का मार्ग हमारा परमेश्वर ने तैयार किया। उस योजना का आज पहला दिन था, इसीलिए हम लोग देखिए, कोई भी फैक्ट्री होता है या कुछ भी ओपनिंग होता है उस दिन ग्रैंड पार्टी होता है, फिर उसके बाद कोई कोई उसको याद नहीं करता, साल साल मनाता है। उसी प्रकार ये उद्धार का योजना का आज ग्रैंड ओपनिंग है, ठीक है। परमेश्वर का उस योजना का आज कार्यान्वयन का पहला दिन है, इसलिए पूरा मानव जाति, पूरा दुनिया जो है आज का दिन छुट्टी रहता है और सब कोई मनाते हैं, चाहे अफ्रीका हो, पाकिस्तान हो, भारत हो, लंदन अमेरिका हो, फ्रांस हो, रशिया हो, जापान हो, सबको, चाहे कोई कोई भी किसी भी देश का हो, ठीक है, क्योंकि हमारा सच्चा परमेश्वर पूरा मानव जाति को प्रेम करते हैं। देखिए, हमको और वो हमको उद्धार उस जेल से हमको आज़ाद कर दिया हमारे प्रभु, ठीक है। अब जो कोई भी सच्चे दिल से विश्वास करेगा, यीशु को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण करेगा, यीशु का पवित्र लहू जो क्रूस पर बहा उसको अपने मन, शरीर, आत्मा पर लगा के सारा पाप को धो देगा और अपना जीवन परिवर्तन करेगा, वो उस जेल से आज़ाद होगा, वही उसका बेल फॉर्म होगा। जब वो इन बातों पर सहमत होता है तो उसका वो बेल का एप्लीकेशन स्वीकृत होता है। और जो इसको नहीं मानेंगे, चाहे वो आए कितने भी बड़े पद पे हैं, लेकिन वो उस चंगुल में है और वो उसका दंड भोगेंगे। इसलिए भाई बहन, हम लोग क्रिसमस को सही मायने में समझे। हमारा उद्धार का कार्य आज प्रथम दिन उद्घाटन शुरू हुआ था, इसलिए पूरा दुनिया मनाता है। देखिए, रोमियो 10:9 में क्या लिखा है, यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करे और अपने मन से विश्वास करेगी परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया तो, तो निश्चित उद्धार पाएगा। हालेलुया। देखिए, उद्धार पाने के लिए हमको कोई राशि जमा नहीं करना है या फिर कुछ, आ, कुछ क्रियाकलाप नहीं करना, बस अपने मुंह से यीशु को अंगीकार करना है, क्योंकि यीशु ही हमारे लिए मरे, यहोवा हमारे लिए नहीं मरे। ठीक है, यहोवा वो, वो अदृश्य थे और वो यीशु का आत्मा थे, ठीक है, लेकिन वो अदृश्य थे, लेकिन वो शरीर जो है कष्ट सहा हमारे लिए, कील कील ठोका गया, उन पर थूका गया, उनके माथा पर लोहा का मुकुट रखा गया और उनको बहुत ताड़ना दी गई, भाला भोंका गया, वो शरीर किया है। इसलिए हम लोग उस शरीर को महिमा देते हैं। अगर हम उस शरीर को महिमा दे तो हम उस यहोवा को उस शरीर के माध्यम से महिमा देते हैं। इसलिए यहोवा और यीशु अलग अलग नहीं है। यहोवा मतलब यीशु, यीशु मतलब यहोवा, ठीक है। ये परमेश्वर का बहुत बड़ा भेद है जो कि भाई बहन आप समझिए, ठीक है। और इस क्रिसमस, ये क्रिसमस सही मायने में जो जो श्रोता सुन रहे हैं उनके लिए सही मायने में क्रिसमस हो जाए, यानी क्रिसमस हो जाए, यानी उनका आज उद्धार का दिन शुरू हो जाए। जो आज उद्धार का कार्य का आज पहला दिन परमेश्वर में शुरू हुआ था, वो उद्धार का पहला दिन हमारे जीवन का आज से शुरू हो जाए। ये यही है क्रिसमस। ये केक खाने का और और विभिन्न तरह के क्रियाकलाप का दिन नहीं है। जो ये करते हैं वो परमेश्वर के राज्य में दंड पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये शुद्धता पवित्रता का त्योहार है। देखिए पहला यूहन्ना चार का पंद्रह में क्या लिखा है, जो कोई यह मान लेता है कि यीशु परमेश्वर का पुत्र है, परमेश्वर उसमें बना रहता है और वह परमेश्वर, हालेलुया, वो उसी का उद्धार होगा जो यीशु को अपना परमेश्वर मान लेता है, ठीक है। और ये नहीं कि सिर्फ हर संडे चर्च जा रहे हैं और हालेलुया कर रहे हैं, लेकिन दिल में कभी ये करते हैं कभी वो करते हैं, नहीं, हमको समर्पित ढंग से अपने यीशु उद्धारकर्ता के पीछे चलना होगा, तभी हमारा सही मायने में उद्धार होगा। हालेलुया। यही है भाई बहन क्रिसमस का संदेश, जो कि दुनिया के एक एक लोगों को मालूम होना चाहिए। और ये सच्चाई आप जाने और उसके बाद आपका जिंदगी है, आप परमेश्वर के राज्य में जाना चाहते हैं या फिर शैतान के राज्य में, ये आपकी जिंदगी है, ठीक है। देखिए इब्रानियों 9:28 में क्या लिखा है, वैसे ही मसीह भी बहुतों के पापों को उठा लेने के लिए एक बार बलिदान हुआ, और जो लोग उसकी बाट जोते हैं उनके उद्धार के लिए दूसरी बार बिना पाप के दिखाई देगा। हालेलुया। देखिए हमारा यीशु जीवित परमेश्वर है। अभी जो है वो परमेश्वर जो है हमारे लिए पाप का दंड सहे, उनको मारा पीटा गया, लेकिन वो दोबारा स्वर्ग राज से अपने दूतों के साथ स्वर्ग बादलों पर आएंगे। हालेलुया। और हर एक विश्वासी का यही उम्मीद है, यही आशा है कि हमारे प्रभु आएंगे बादलों पर और हम लोग को अपने साथ ले जाएंगे। और यही एक विश्वासी का फल है जो इसको धैर्यतापूर्ण थामे रहेगा और अपना विश्वासी जीवन को पक्का दिखाएगा, परमेश्वर की राहों मार्गों पर चलते हुए वही स्वर्ग राज जा पाएगा। मुंह से हालेलुया और केक खा लेने से और, और जय मसीह की कह देने से वो उद्धार नहीं मिलेगा। आपको पापों से पश्चाताप करना होगा। जब हम लोग पश्चाताप का सीरीज बनाएंगे तो आप अच्छे से जान पाएंगे। पश्चाताप का मतलब होता है जो भी जाने अनजाने में बचपन से लेकर आज के जीवन तक साथ जितना भी पाप हुआ उसको परमेश्वर के सामने सच्चे मन से स्वीकार कर लेना, किसी मनुष्य के सामने नहीं। मनुष्य उसका फायदा उठाएगा, लेकिन वो सच्चे परमेश्वर के सामने जो है हमको मान लेना है, अंगीकार कर लेना है। ठीक है? तो भाई बहन, हम लोग का ये 2023 का क्रिसमस सही मायने में हर एक श्रोता जो सुन रहा है, आज उनके जीवन में परमेश्वर का बुलाहट है। आज परमेश्वर उनको सही मायने में आज क्रिसमस तोहफा देना चाहते हैं, उद्धार का। ठीक है, ये सब जो हम लोग जानते हैं केक खाना, सेंटा का, ये सब दुनिया में बनाई गई बातें हैं और ये यीशु से इनको दूर दूर तक कोई वास्ता, कोई लेना देना नहीं है। यीशु सच्चा परमेश्वर है और पूरी मानव जाति को उद्धार देते हैं। आज का क्रिसमस का यही संदेश है कि पूरी मानव जाति को हमारा उद्धार करता है यीशु जन्म लिए, उससे पूरी मानव जाति को उद्धार का दरवाजा खुला है। इसलिए आज के दिन पूरी मानव जाति माने मना चाहे वो किसी भी देश के हों। ठीक है, देखिए यूहन्ना दस का नौ में क्या लिखा है, द्वार मैं हूँ और जो कोई मेरे द्वारा भीतर प्रवेश करे तो उद्धार पाएगा और भीतर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। हालेलुया। यीशु यहाँ खुद कह रहे हैं द्वार मैं हूँ। ठीक है, यानी उद्धार का द्वार मैं हूँ, सिर्फ वही है और कोई नहीं है। प्रेरितों दस का चार में भी लिखा है कि आ, सारे सृष्टि में सिर्फ एक नाम है जो उद्धार देगा, वो यीशु का नाम। सिर्फ एक नाम है पूरी सृष्टि में जो उद्धार दे सकता है, प्रेरितों दस का चार में वो है यीशु का नाम। हालेलुया। तो आज हम लोग जो क्रिसमस मना रहे हैं, सभी को क्रिसमस की हार्दिक बधाइयाँ। और प्रभु आपके जीवन में आज वास्तविक आपका जीवन में क्रिसमस आए, यानी परमेश्वर का उद्धार आपके जीवन में प्रकट हो। आज आप सच्चे परमेश्वर को जाने। हमारे YouTube channel Bibleknowledgeforall का यही उद्देश्य है पूरी मानव जाति के लिए कि हम जो है, हम लोग एक सच्चे जीवित परमेश्वर को जाने, इस दुनिया के भंवर जाल से निकले। ठीक है, क्योंकि यीशु ही मार्ग, सच्चाई और जीवन है और क्रिसमस का यही संदेश है। वो कुछ लोग कहते हैं वो अच्छे मनुष्य थे, अच्छे जीवन भर अच्छे काम के। देखिए, मनुष्य कौन होता है? जो अपना किया है वो मर गया, और मर गया तो ख़त्म हो गया। चाहे वो कितना अच्छा, महात्मा गांधी भी एक अच्छे मनुष्य थे, वो मर गया, मर गया तो ख़त्म हो गया। लेकिन वो सच्चा परमेश्वर थे, उन्होंने हमारे प्रभु यीशु ने लंगड़ों को आंखें दी, लंगड़ों को पैर दिया, अंधों को आंखें दिया, मरे हुए को जिंदा किया। क्या ये कोई मनुष्य कर सकता है? और वो मर के जी उठे, क्या ये कोई मनुष्य कर सकता है? हालेलुया। ये गलत शिक्षा से हम लोग बचे। हम लोग जो लोग जो श्रोतागण सुन रहे हैं, आप लोग अपना बाइबल लीजिए, पढ़िए और वह यीशु को वास्तविक उद्धारकर्ता करके आप ग्रहण कीजिए, वही जो है आपके जीवन में उद्धार देंगे। हालेलुया। परमेश्वर आपको बहुत आशीष दे। और अंतिम वचन पढ़ेंगे यूहन्ना चार का चौदह। और हमने देख भी लिया है और गवाही देते हैं कि पिता ने पुत्र को जगत में उद्धारकर्ता करके भेजा। ठीक है, यही क्रिसमस का संदेश है कि पिता ने वह उद्धार अपने पुत्र को उद्धारकर्ता करके भेजा। वो सही मायने में कोई पुत्र पिता या कोई पुत्र नहीं है, लेकिन अदृश्य परमेश्वर है, इसलिए उनको जो है महिमा दिया जाता है, इसलिए वो अदृश्य परमेश्वर के पिता कहते हैं। और जो शारीरिक प्रकटीकरण उस उस परमेश्वर का है, इसलिए उसको मनुष्य है, इसलिए वो पिता से एक कदम नीचे, इसलिए पुत्र कहा गया। समझिए, यह परमेश्वर का बहुत बड़ा आ, आ, क्या बोलते हैं रहस्य है, जो कि जो समझेगा वो इस भंवर जाल से पार पाएगा। हालेलुया। आज का दिन आपका सही मायने में क्रिसमस हो और परमेश्वर आपको आशीष दे। ठीक है, हाँ, बहुत अच्छा आपने आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, प्रभु आपको आशीष दे। और आज के पवित्र दिन में हर एक भाई को, हर एक श्रोता को, भाई बहन सबको, जो बूढ़े हैं, जो वृद्ध हैं, देखिए उम्र का कोई सीमा नहीं है कि हम आज तक ये किए वो किए। बस सच्चे दिल से यीशु को, प्रभु को मान लीजिए, वो आत्मा से प्रेम करते हैं। चाहे आप जीवन भर जो भी किए, आप सच्चे दिल से अपना, अगर आप मृत्यु के अंतिम पायदान पर भी हैं, अगर यीशु को अपना उद्धारकर्ता मानिएगा तो आप उद्धार पाइएगा। ये ये आप जान लीजिए कि हमारे प्रभु आत्मा से प्रेम करते हैं। ठीक है, सभी को जय मसीह। आइए प्रार्थना करें। हे पिता, मेरे श्रोता का आँख खोल, इस क्रिसमस को सही मायने में उनके जीवन में क्रिसमस जो प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। ठीक है, आपको परमेश्वर आशीष दे। और हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एक एक वीडियो को पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए। हिंदी डिस्क्रिप्शन हिंदी में, इंग्लिश डिस्क्रिप्शन इंग्लिश में देते हैं, इंग्लिश वीडियो का इंग्लिश डिस्क्रिप्शन आप चेक करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। शुक्रिया, धन्यवाद। God bless you. Happy Christmas, merry Christmas to you all.